जैसे ही गर्मी आती है हमारे चेहरे का निखार तो खोसा ही जाता है। समझ में नहीं आता कि कौन सा पैक लगाएं, कौन सा फेशियल करें। अगर आज की वीडियो आपने अच्छे से देख ली, समझ ली और ये वाला फेशियल आपने हफ्ते में एक से दो दिन अपने चेहरे पे कर लिया, पूरी गर्मी आपका जो चेहरा है चमकता रहेगा, दमकता रहेगा। बिल्कुल भी आपके चेहरे पे ना तो झाइयाँ आएंगी, ना ही आपकी स्किन डल होगी, ना ही आपके चेहरे पे कालापन आएगा, ना ही आपको बहुत ज़्यादा टेनिंग की प्रॉब्लम होगी। क्योंकि कई बार हम लोगों के साथ में ऐसा होता है, हम जरा सा धूप में निकलते हैं तो धूप की वजह से क्या होता है, हमारी स्किन पे टेनिंग बहुत ही जल्दी से हो जाती है। ये टेनिंग ज़रूरी नहीं है कि आपको धूप में निकलने से ही हो, घर में रह के भी आपको टेनिंग हो सकती है, ठीक है ना। तो इसे, इससे मतलब बचने के बहुत सारे उपाय हैं। तो आज जो फेशियल मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ, साइड में आप ये वाली क्लिप देखिए। जैसे जैसे मैंने फेशियल करने के बाद अपने चेहरे को साफ किया, चेहरा इतना अच्छा ग्लो करने लगा। और आप देखिए आइडिया भी लगा सकते हो, कोई फिल्टर नहीं है, क्योंकि मेरी नेक देखिए और मेरा चेहरा आपने देख ही लिया होगा, चेहरा कितने अच्छे से ग्लो कर रहा था। तो आज का फेशियल करने के लिए आपको एकदम पके हुए केले की ज़रूरत यहाँ पे पड़ने वाली है। देखिए इसका छिलका कुछ ऐसा होता है, मतलब ऊपर से ब्लैक कलर का हो जाता है और एकदम इसमें धब्बे धब्बे पड़ जाते हैं। तो इसका मतलब जो आपका केला है वो पूरी तरीके से पक चुका है। अब आप इसे यूज कर सकते हो। इसे यूज करने का तरीका, आपको इस तरीके से इसका जो छिलका है उसे हटा लेना है। थोड़ा सा आपको आपको इसमें से लेना है एक पीस के करीबन। लेने के बाद अब आपको दो से तीन चीज़ें और इसके अंदर डालनी है। ये मैंने यहाँ पे लिया है Orange peel powder. तो देखिए Orange peel powder की जगह आप multani mitti भी ले सकते हो अगर आपकी स्किन को सूट करती है। और एक पिंच मैंने इसमें डाला है वाइल्ड टर्मरिक यानी कि जंगली हल्दी, ठीक है ना, ये मैंने डाली है। अगर ये आपके पास में नहीं है तो गांठ वाली हल्दी का पाउडर भी आप ले सकते हो, लेकिन किचन वाली हल्दी आपको नहीं लेनी है। उसके साथ में मैंने इसमें डाला है एक चम्मच भर के दही। दही हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। अगर आप इसे गर्मियों में लगाते हो ना, देखिए दही को आप सर्दी गर्मी कभी भी लगा सकते हो, लेकिन लगाने का तरीका बदल जाता है। अब जैसे कि गर्मियां शुरू हो गई हैं तो आप इसे गर्मियों के तरीके से लगाओगे, अगर आप इसे सर्दियों में लगाओगे तो दूसरे तरीके से लगाओगे, ठीक है ना। इसके तरीके बदल जाते हैं, चीज़ वही होती है। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अगर गुलाब जल आपकी स्किन को सूट करता है तो इसमें एक चम्मच के करीबन आप गुलाब जल डाल दीजिए। आप कच्चा दूध भी इसके अंदर ऐड, ऐड कर सकते हो, ठीक है ना। करने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। गुलाब जल और जो मैंने कच्चा दूध बोला था, दूध आपको तब इसके अंदर डालना है जब दही आपकी स्किन को सूट नहीं करती। सारी चीज़ों को अच्छे से मैश करिए। अगर आपको इन्हें एक फोर्क की सहायता से अच्छे से मैश करोगे ना तो ये बहुत ही जल्दी से मैश हो जाता है। और जो आपने banana pulp लिया था ना, बहुत ही जल्दी से एकदम मतलब ऐसा बन जाता है, बहुत ज़्यादा जैसे कि होता है लिस लिस लिसा टाइप में हो होता है, चिकना एकदम, मतलब अच्छे से मैश हो जाता है। तो जब ये पूरी तरीके से मैश हो जाएगा, आप इसे अपने चेहरे पे लगाओगे ना तो आसान तरीके से टिक जाएगा, नीचे नहीं गिरेगा।
अब मैंने इसमें एक चम्मच के करीबन या फिर आधा चम्मच भर के आपको इसके अंदर डालना है शुगर। तो मैंने साबुती लेके डाल दी क्योंकि अभी मैं इसे एक मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ूँगी तो जो शुगर है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो जाएगी। आप चाहो तो शुगर को थोड़ा सा दरदरा पीस के या फिर इसका पाउडर तैयार करके भी इसके अंदर ऐड कर सकते हो। अब जो मैंने इसके अंदर डाला है शुगर, यानी कि चीनी जो मैंने इसके अंदर डाली है, ज़रूरी नहीं है कि आपको भी चीनी ही इसके अंदर डालनी है। अगर शहद आपकी स्किन को सूट करता है तो एक चम्मच भर के शहद भी आप इसके अंदर डाल सकते हो और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब मैं आपको बताती हूँ इसे लगाने का तरीका कि आपको इस पैक को और आपको ये वाला फेशियल, आप इसे कर्ड फेशियल बोल सक, बोल सकते हो, आप इसे banana facial बोल सकते हो। अब आपको करना किस तरीके से है, तो फिलहाल आप मेरी स्किन देखिए, आपको डल नजर आ रही होगी, है ना। तो अब मैं जैसे ही ये वाला फेशियल अपने चेहरे पे करूंगी और आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी, लाइव रिजल्ट आप देखना, चेहरे पे इतना गजब का निखार आएगा कि इसके सामने आप सैलून जाना भूल जाओगे। भाई सैलून जाने की हमें ज़रूरत क्या है जब घर में ही, घर की ही चीज़ों से हम इतना अच्छा फेशियल, इतना अच्छा अपना Skin care कर सकते हैं। लेकिन भाई जिन्हें जाना है वो जाइए, उनसे मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूँगी कि आपको नहीं जाना है। लेकिन कई बार ऐसा होता है हर किसी का सैलून जाने का बजट नहीं होता, हर कोई नहीं जा सकता, नहीं ना। तो जो नहीं जा सकता या फिर उनकी स्किन को जो मार्केट के महंगे महंगे प्रोडक्ट्स होते हैं, जो केमिकल वाले प्रोडक्ट्स होते हैं, वो सूट नहीं करते, तो आप ये नेचुरल तरीके से अपना Skin care कर सकते हो मेरी वीडियो देखकर। तो देखिए इस पैक को बनाने के लिए, ये वाला फेशियल करने के लिए मैंने कोई भी इसके अंदर केमिकल वाला प्रोडक्ट नहीं डाला है। सारी नेचुरल चीज़ें हैं और वो वही चीज़ें हैं जो मैंने, जो मतलब हम लोग खाने पीने के लिए यूज करते हैं, खाते पीते हैं, है ना। तो जब हम खाने पीने में जो चीज़ें हमारी सेहत को नुकसान नहीं कर सकती तो स्किन पे लगाने से कैसे कर सकती है। नेचुरल चीज़ों का एक तरीका होता है। देखिए नेचुरल चीज़ें जो होती है ना, सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि इसमें से कौन सी जो चीज़ है आपकी स्किन को सूट करती है, मतलब कौन सा प्रोडक्ट और कौन सा ingredient आपकी स्किन को सूट नहीं करता है। तो ये चीज़ तो भाई खुद को ही चेक करनी होगी। अब जैसे कि मैंने इसके अंदर डाला था orange peel powder. Orange peel powder मैंने इसलिए डाला था क्योंकि ये स्किन वाइटनिंग के लिए बहुत ही अच्छा है, हमारी डार्क कलर को फेयर करने में हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, चेहरे की रंगत निखारने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, स्किन को ब्राइट बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। उसके बाद भी बहुत सारे लोगों की स्किन को जो ये ऑरेंज पील पाउडर है सूट नहीं करता। अगर आपके साथ में भी ये समस्या है कि आपकी स्किन को ऑरेंज पील पाउडर सूट नहीं करता, तो आप इसकी जगह या तो एक चम्मच भर के multani mitti पाउडर ले सकते हो, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली रहती है तो, ठीक है ना। अगर multani mitti आपकी स्किन को सूट नहीं करती, आप एक चम्मच भर के बेसन भी इसके अंदर डाल सकते हो। अगर बेसन भी आपकी स्किन को सूट नहीं करता, आप चावल का आटा भी इसके अंदर डाल सकते हो। आपको मैं बहुत सारे तरीके बता देती हूँ, एक ही वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझा देती हूँ कि आपको किस तरीके से पैक को लगाना है।
पैक को मैंने पूरी तरीके से लगा लिया और एक मोटी सी लेयर में लगाऊँगी इसकी। तब तक मैं ये लेयर बनाती रहूँगी जब तक जो मैंने जितना पैक बनाया है ना, इसे मुझे रखना तो है नहीं क्योंकि ये काला पड़ जाएगा, इसके अंदर मैंने बनाना डाला है इसलिए। तो इसकी एक मोटी सी लेयर लेके मैं अपने पूरे चेहरे पे लगा लूँगी। अगर आपसे बच जाए तो आप इसे अपनी नेक साइड पे लगा लेना, अपने हाथों पे लगा लेना या फिर किसी और के चेहरे पे लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो। यहाँ पर इसको लेकर मैंने अपने पूरे चेहरे पे लगा लिया है। अब देखिए आपको ये वाला फेशियल कितने दिन में करना है। आप ये वाला फेशियल अगर आपके पास में ज़्यादा टाइम नहीं है, हफ्ते में एक दिन का टाइम ज़रूर निकालना और एक दिन आप ये वाला फेशियल अपने चेहरे पे ज़रूर करना। इससे पूरे हफ्ते आपके चेहरे पे ग्लो बना रहेगा। अगर आप घर में रहते हो और मेरी तरह हाउस वाइफ हो तो आप घर में रह के भी ये वाला फेशियल हफ्ते में दो दिन कर सकते हो। दो दिन करने से आपकी स्किन पे चमक बनी रहेगी, नेचुरल ग्लो बना रहेगा, आपकी डेड स्किन निकलती रहेगी, आपकी स्किन डार्क नहीं होगी और टैनिंग की प्रॉब्लम भी आपको नहीं होगी। तो पैक को लेके मैंने अपने पूरे चेहरे पे लगा दिया है। अब मैं पूरे 10 से 15 मिनट के लिए इसे छोड़ देती हूँ। तो यहाँ पे मुझे हो चुके हैं पूरे 10 से 15 मिनट। अब मैं क्या करूँगी, पहले मैं पैक को ना थोड़ा-थोड़ा हटा लूँगी क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे-जैसे मैं मसाज करूँगी ना तो ये कपड़ों पे गिरेगा तो कपड़े भी खराब हो जाएंगे। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा लेके मैंने ऊपर से और इसको हटा के दूसरे बाउल के अंदर डाल दिया है। डालने के बाद अब आपको हल्के-हल्के हाथों से अपने पूरे चेहरे की मसाज करनी है। मेन पॉइंट यही आता है, अगर आपने हल्के-हल्के हाथों से अपने चेहरे की मसाज की तो जितनी भी आपकी डेड स्किन है मसाज के साथ निकल जाएगी। आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आएगा। चेहरे की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रूखी सूखी रहती है तो आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छा निखार आएगा। तो ये मसाज आपको कम से कम दो से तीन मिनट के लिए हल्के हल्के हाथों से ज़रूर करनी है, क्योंकि इसी से जो आप आपके चेहरे पे मैल जमा हुआ है, गंदगी जमी हुई है, टैनिंग जमी हुई है, वो पूरी तरीके से साफ होगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने बरसों से अपनी स्किन की केयर ही नहीं की, आप फर्स्ट टाइम आप फर्स्ट टाइम ये वाला फेशियल अपने चेहरे पे कर रहे हो, तो आप ये बिल्कुल ना सोचें कि एक ही बार में आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। आपको एक बार में नहीं मिलेगा। फिर आपको क्या करना है, आपको हफ्ते में दो से तीन दिन ये वाला पैक लगाना है और जिस तरीके से मैंने आपको बताया उसी तरीके से लगाते रहिए। तो एक महीने के अंदर आपको अपनी स्किन में काफ़ी ज़्यादा चेंजिंग नजर आएगी। जैसे कि आप लोगों के कमेंट्स होते हैं, मतलब काफ़ी कमेंट्स ये भी होते हैं कि दी मैंने ये वाला फेशियल किया था, मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला, मैं इतनी ज़्यादा खुश हो गई, मेरे चेहरे पे बहुत ही अच्छा ग्लो आने लगा है और आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जैसे कि आप मुझे thank you बोलते हो, तो उसके लिए आपको मेरी तरफ से भी thank you, क्योंकि आप लोग इतना प्यार देते हो और आपको विश्वास है कि भाई जो होम रेमेडी है जब हम इनको ट्राई करेंगे और थोड़ा सा धीरज रखेंगे तभी इनका रिजल्ट हमारे लिए अच्छा रहेगा। और दूसरा ये है, मैं आपसे ये कहना चाहूँगी, तो पहले तो आप मेरा निखार देख लीजिए, मसाज मेरी दो से तीन मिनट के लिए कंप्लीट हो चुकी है। मसाज करने के बाद अब मैं अपने चेहरे को कर लेती हूँ साफ। चेहरा साफ करने के लिए मैंने यहाँ पे ठंडा पानी लिया है। ठंडा पानी मतलब फ्रिज का पानी नहीं लिया, मतलब नॉर्मल पानी लेने के बाद एक हैंकी मैंने इसमें डिप किया और अब मैं अपने पूरे चेहरे को साफ कर लेती हूँ, क्योंकि अभी मुझे नहाने जाना है। उससे पहले ही मैंने ये वाला फेशियल किया है, क्योंकि हम लोग कितनी भी सावधानी से फेशियल अपने चेहरे पे करें, हमारे जो सर के बाल है ना वो ख़राब होते ही होते हैं। आज मुझे अपना हेयर वॉश भी करना है, तो मैंने सोचा पहले मैं फेशियल करती हूँ, वीडियो शूट करती हूँ, उसके बाद मैं नहाऊंगी। तो आप देख सकते हो जैसे जैसे मैं चेहरा साफ कर रही हूँ, चेहरे की स्किन कितनी अच्छे से निखर के आई है, कितनी अच्छे से आपको ग्लो दिखाई दे रहा होगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये फिल्टर है, बिल्कुल भी नहीं, फिल्टर होता तो पूरी बॉडी पे लगता। गर्दन का कलर आप देख सकते हो ना, आपको डार्क नजर आ रहा होगा, और मेरा चेहरे का कलर देख लीजिए, चेहरे चेहरे पे फिल्टर नहीं लगता है, फिल्टर लगे लगेगा तो पूरा बैकग्राउंड ही चेंज हो जाएगा, नहीं तो आप देख सकते हो चेहरे पे इतना गजब का निखार आया है, इतना गजब का निखार आया है। ये निखार देखकर आप इतने ज़्यादा खुश हो जाओगे और अब आपको ये यकीन भी हो जाएगा कि सचमुच जो नेचुरल चीज़ें होती हैं इनका हमारी स्किन पे कभी भी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। बस आपको थोड़ा सा धीरज रखना होता है, थोड़ा सा संयम रखना होता है और जैसे जैसे मैं आपको बताती हूँ उसी तरीके से आपको इन्हें लगाना होगा, तभी आपको रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो ये देखिए पूरे चेहरे को मैंने साफ कर लिया। अब मैं आपको पास से थोड़ा सा दिखाती हूँ चेहरे का निखार। तो देखिए कितनी अच्छी स्किन हो गई, कितना ग्लो चेहरे पे आया है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला हल्का सा दाग है, पहले तो बहुत ज़्यादा था, आपने देखा ही होगा, लेकिन अभी ये काफ़ी ज़्यादा लाइट हो गया और मैं इसे नेचुरल तरीके से ठीक कर रही हूँ। तो मेरी आज की वीडियो देखकर आपको कितनी हेल्प मिली। इसके बाद आप नहा लीजिए और अपनी सनस्क्रीन जरूर लगाएं, जिससे आपकी स्किन पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो। अब स्किन मेरी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट स्मूथ शाइनी हो चुकी है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके बताना, वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.